नमस्कार दोस्तों अमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम रिवाइन कर रहे हैं साड़े चार इंच स्टेटर साइज वाली एक मोटर को यह सिंगल फेस मोटर है 3HP की मोटर है और इसका श्ट्रेटर साइज साड़े चार इंच है और जो इनर डायर है वो साड़े पांच इंच है दोस्तो इसकी पीच जो है वह एक से तीन है एक से पांच, एक से साथ, एक से नो है रनिंग की ठीक है और इसके अंदर जो data आया था वो मैं आपको बताना चाहूंगा जो company ने data दिया था ठीक है मैंने इसका data थोड़ा सा change कर दिया है इसके अंदर running में double तार थे लेकिन मैंने यहापे triple कर दिये जो data इसमें था वो मैं आपको बताता हूं वो इसतरे असे है सबसे छोटी कोईल जो है साड़े बारा इंच की है फिर डाई डाई इंच सभी बड़ी होती चले जाए ठीक है कि चार-चार क्वाइलों के चार सेट है रणिंग में और पहली जो क्वाइल है उसमें 40 ट्रन है दूसरी वाली के अंदर 70 ट्रन है ठीक है मैं टोटल डबल करके बता रहा हूं उसका अदा कर लो आप क्योंकि डबल तार थे इसमें फिर उस से अगली के 74 उस से अगली के 78 तो इस तरह से ट्रन है सबसे चोटी के 40 70 फिर 74 फिर 78 इस तरह से हैं ठीक है लेकिन बाकी जो एक से चार जो पिछ वाली मोटर होती है उसमें जो लास्ट की कोईल होती है चोती वो एक दूसरे को उपर डाली जाते लेकिन इसमें ऐसा नहीं है क्योंकि सुचा कि चलो इस मोटर का थोड़ा सा डेटा आपको बताया जाए मोटर की रुवाइंडिंग की जानकरी थोड़ी दी जाए तो वीडियो को मैंने फास्ट कर रखा है तो यह इसका डेटा ठीक है और गेज की बात करें तो इसके अंदर डबल गेज निकले थी एक 21 नमबर था एक 20 नमबर ठीक है और रणिंग में और स्टार्टिंग की बात करें तो इसमें गेज है 22 नमबर और स्टार्टिंग की भी चार सेट है यहीं यकिन स्टार्टिंग के दोस्ट दो दो कोल हो के हैं दो सेट में तीन-तीन कोईले हैं वह अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे तो दस हैं मिनट का छोटा सा मैंने पार्ट बनाया रानिंक का य। डालने का तरीका सेम है गुमाव सेम है सब कुस्ते मैं डेटा का फर्क है अगर इस तरह की कोई मोटर आपके सामने आये जैसा कि मैंने बताया जिसका स्टेटरस आधाय जो है वह निए साड़े 4 इंच हो और ऑफ ताढ़े 5 उसका इंडर हो अंदर का गोलाई तो उसमें डेटा आप आप से लगा सकते हैं कि तो सब्से छोटी कोल साड़े 12 इंच की फिर उसमें आप 2.5 प्लस कर लो फिर उससे बड़ी में फिर ठाइफ कर लो तो ऐसे फर्मे के उपर बात होती है तो इसमें धाइँच का आपको गैफ देना होता है तो फर्मा जो धाइँच वाले गैफ वाला पर अब कॉयल बनाना ठीक है कि दाइस तो बड़ी होगी ही होगी अगर आप छोटी कर देंगे तो फिर डलेगी नहीं अब कोपर वेट की बात कर लेते हैं दोस्तों चार किलो इसमें कोपर लगता है पूरी मोडर के अंदर जो डेटा मैंने बताया उसके हिसाब से लॉप लॉकल तो सभी जो कॉइल है रनिंग की सिंगल डलेंगी एक दूसरी के नहीं डलेंगे यजी में बलंज द्रफॉपर 60 च्छोटी में 40 फिर 50 ऐसी को च्षोटी मेरती तीन तीशे फिर 40 फिर 50 गबंद ये झाल इसंफिे होड़ वाम को जया है है। कि मैंने इस्समें थोड़ा देटा थोड़ा चर्ज कर दिया है जो निकला था जो ट्रपल तार खरकी बनाए है 22 नमबर मैंने डाल दिया करें 22 प्लस 21 डाला मैंने 21,22 ऐसे करके मेंनिट बनाया है तो आप कुराना डेटा मैंने जो बताया जो कम्पनी का डेटा है वह ही आप यूज किये करें पैस्ट डेटा है वो जो कम्पनी देती है अगर आपके पास तार नहीं है तो आप मैंने वीडियो शेयर की थी कि डेटा आप अगर बदलना चाहें तो गेज चैंज करना चाहें तो कैसे बदले सिंगल से डबल कैसे करे गेज को डबल से सिंगल कैसे करे वो मैंने वीडियो में शेयर क्या था जो चार्ट होता है गेज बदलने का वो तो वो वाली वीडियो आप देख सकते हैं सिंगल से डबल करने की डबल से सिंगल करने की उसके मादम से अगर आपके पास गये जलग है मोटा है या फिर बढ़ा है उससे पतला है तो आप कर सकते हैं आराम से हुआ है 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 टोटल 32 स्लोट यहां पर यूज किये जाएंगे रणिंग में और जो खाली है वो हर सैट के बीच में एक एक स्लोट है ठीक है तो इस तरह से हैं एक-एक स्लोट छोड़े जाएंगे फिर जब स्टार्टिंग डलेगी तब हम आपको बताएंगे किस तरह से डालना है तो रणिंग वाला पार्ट है तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा छोटा करके इसको डाला जाए थोड़ा फास्ट मोशन में क्योंकि मैंने पहले भी इस तर कि यहां पे तीन Сपी की ज़रूरत हो वहां पे कहीं भी यूजज का सकते हो correct यहां हैं अच कल कि जो मोरह था कि यह दोस्तों वो बहुत हलुड की होती है और उसमें बहुत कम वेट होता है कोपर का कोपर बहुत कम डलता है धाई से तीन किलोड होता है लेकिन यहां पर पुरानी मोटर होती है या जो हैवी मोटर आती है उसमें चार केजी या फिर पांच केजी तक भी को पर लग जाता है अगर दोस्तों कनेक्शन का बता दूं मैं आपको वो आपके तार के उपर हैं अगर आप पैरलर कनेक्शन करते हैं जिसको डेल्टा भी बोलते हैं वह आप कनेक्शन देते हैं रनिंग के अंदर तो तीन तार अगर आपकी मोटर के अंदर है जैसे मैंने बताया कि बाइस नंबर प्लस एकिस प्लस इकिस तो आपका बहुत ज़्यादा एंपेर खाएगा व बचे एंपेर कम हो मोटर भी ठीक ठाक चल जाए तो आप एक काम कीजिए सीरीज में कनेक्शन करतीजिए बहुत अच्छा रहेगा जो सिंगल तार की होती है उसको पैरलर कनेक्शन ठीक रहता है लेकिन यहां पर बात करें कि 20 नंबर तार अगर हम डबल डालने लगते हैं डबल 21 डालने लगते हैं डबल 20 डालने लगते हैं तो फिर हमको फिर करना पड़ता है सीरीज में क्यूंकि यहां पर तार बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है तो कभी भी आपकी चक्की की मोटर जिसके कनेक्शन पैरलर में हो वह हीट हो रिवाइन करने के बाद डेटा बदलने के बाद या किसी بھی करेंड से ज्यादा हीट हो तो आप उसको सीरीज में एक बार करके जरूर देखी सीरीज میں बिलकुल भी घिर्म नहीं हो सकता है कि आपकी थोड़ा Voltage कम आते हैं यह लो जाले हैं यह सकता है कि अगर फूरे आते हैं तो फिर बहुत अच्छे से वर्क करें जी आदोस्तों उसी सिंधल तार-वाली दो दो होती है कि यहां पर जब डबल करते हैं ट्रपल करते हैं तब दिख्कत होती है तो दोस्तों मैंने रणिंग का डेटा बता दिया है साथ में स्टार्टिंग का एक छोटा सपार डालेंगे प्लस में कनेक्शन का तो उसमें भी दो बारा समय सापसीजे रिपेट कर दूंगा अच्छे से ठीक है तो वीडियो कैसी लगी यह हमको जरूर बताएं अगर पसंद आयो तो लाइक जरूर करें दोस्तों में सेयर करें और जो नए वीवर्स हैं उनसे रिक्वैस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिपिकेशन को ओन करें कि नोटिपिकेशन ओन करने का फायदा यह होता है बेनिफिट यह होता है कि हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं जो भी आपडेट देते हैं चैनल पे चाहिए पोस्ट हो या वीडियो हो वह आपको नोटिपिकेशन द्वारा मिल जाता है उस आपका नोटिपिकेशन जब तो आप क्लिक करते हैं तो फिर वीडियो चालू हो जाता और आराम से देख सकते हैं ठीक है तो यहां पर हमारे रणिंग कोईल डलके इंस्टोल हो चुकी है कंप्लीट फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ जय हिं जय वारत जय सिर राम